Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम Unboxing करेंगे एक smartwatch की एंड इसको हमने बाय करा है फ्लिपकार्ट से और आप लोगों के कमेंट भी आते हैं वन थाउजेंड रुपीज़ के अंदर Best Smart Watch की Unboxing. तो आज हम वही कर रहे हैं और इसका जो प्राइस है गाइस ये है T500 smart watch and इसका प्राइस है six hundred ninety nine rupees, छः सौ निन्यानवे। और ये इसका बॉक्स है। अब इसे हम देख लेते हैं इसके अंदर वॉच किस टाइप की है। बाकी हम डिटेल देंगे कि इसे हमें बाय करना चाहिए कि नहीं। तो ये है smartwatch, ये देखिए। तो ये गाइस मेटल की smartwatch है और इसके पीछे हमें हार्ट रेट सेंसर मिल जाता है जो कि हार्ट बीट को, ऑक्सीजन लेवल को एंड ब्लड प्रेशर को मेज़र करता है। ये देखिए, तो ये Metal Body के साथ है और इसका वेट भी काफ़ी है गाइस। बाकी इसके स्टिकर को हम रिमूव कर देते हैं एंड ये बिल्कुल देखने में एक appleWatch की तरह लगती है। ये देखिए, तो अब इसे ऑन कर लेते हैं। बाकी इसमें टू बटन्स मिल जाती है, क्राउन एंड एक ऑफ एंड ऑन बटन, दोनों का वर्क इसे ऑन करना है। ये देखिए फिट प्रो, तो इसमें Watch Faces भी हैं जिसको हम चेंज करके अपनी फ़ोटो भी लगा सकते हैं। बाकी ये इसके स्ट्रेप्स हैं, ये गाइस इसके स्ट्रेप्स नॉर्मल हैं। बाकी प्राइस रेंज के हिसाब से अगर हम बात करें तो स्ट्रेप्स हमें एक ठीक क्वालिटी के मिल जाते हैं। तो स्ट्रेप्स की बात करें तो अच्छे हैं। बाकी इसके चार्जर को देखते हैं जो कि बॉक्स के अंदर रहता है। ये देखिए, तो ये इसका चार्जर है जिससे कि हम वॉच को चार्ज करेंगे। बाकी हम स्टेप्स को चेंज भी कर सकते हैं, या तो हम ऑनलाइन बाय कर सकते हैं या तो मार्केट से भी ला सकते हैं। तो ये इसका चार्जर, इस पर हम लगा के वॉच को चार्ज करेंगे। ये देखिए, एंड ये है वॉच। इसके स्टेप्स को भी हम लगाएंगे। तो इसके स्टेप्स काफ़ी लोग नहीं लगा पाते, इसलिए हमें बस इसे पुश करके स्लाइड कर देना है तो ये फिट हो जाएगा और बहुत ही टाइट फिट हो जाता है जिससे कि ये नहीं निकलता है जल्दी। बाकी जब हम निकालना चाहेंगे तो निकल जाएगा। तो ये देखिए इस टाइप से कुछ फिट हो गया है। और अब हम इसके और भी चीज़ें देख लेते हैं एक्सेसरीज़ में। बाकी इसके साथ और कुछ नहीं, एक यूज़र गाइड मिला है जिसका ये है कोड, जिसे हम स्कैन करके गाइस इसके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए, ये इसका, बाकी हम इसे रीड भी कर सकते हैं, इसका मैनुअल है ये। बाकी हम इसमें सारी डिटेल आपको दे देंगे कि आपको उसकी रीड करने की नीड नहीं होगी। तो कुछ पहनने के बाद इस टाइप की लगती है, बाकी पहनने के बाद प्रीमियम वॉच लगती है, ऐसा नहीं है कि लोकल लग रही है, आप देख सकते हैं। और अब इसके ऐप्स पर जाएंगे तो इसके Watch Faces हैं। ये देखिए, ये फर्स्ट है बटरफ्लाई का एंड ये कुछ और भी हमें मिल जाते हैं। बाकी हम इन्हें चेंज करके अपनी फ़ोटो भी लगा सकते हैं अपनी गैलरी से। तो बाकी ये देखिए बहुत ही स्मूथली वर्क कर रहे हैं, कहीं भी आ, मतलब कि लैग वगैरह नहीं कर रही है वॉच। प्राइस रेंज के हिसाब से काफ़ी अच्छी है। बाकी हम इसे चेंज करें इसके मेन्यू स्टाइल को, ये देखिए।
हम फोर पैलेस पे लगा देते हैं इसके मेन्यू स्टाइल को, उसमें आपको काफ़ी अच्छे से सारे ऐप्स हम क्लियरली देख सकते हैं। ये देखिए, ये इसका कैमरा ऐप, इसमें कोई भी कैमरा नहीं है वॉच में। हम इसे मोबाइल से कनेक्ट करेंगे और अपने मोबाइल से फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं एज अ रिमोट। और ये इसका स्पोर्ट मोड, जिसमें हमें काफ़ी मोड्स मिल जाते हैं, लाइक रनिंग का है, जंपिंग का है और काफ़ी मोड। तो गाइस ये है इसका हार्ट रेट सेंसर, इस पर हम क्लिक करेंगे। बाकी मेज़र करता है ऑक्सीजन लेवल को, ब्लड प्रेशर को एंड हार्ट बीट को। तो ये एक बात हम आपको बता दें क्लियरली, बिल्कुल भी एक्यूरेट डाटा नहीं प्रोवाइड करता है। अगर हम अपने ब्रेस्ट में इसको ना भी पहने तब भी कुछ ना कुछ डाटा देता है, मतलब कि बिल्कुल फेक डाटा, कुछ भी एक्यूरेट नहीं बताएगा। तो और भी हम इसके ऐप्स देख लेते हैं। स्टेप है, मतलब कि हमने कितने स्टेप चले काउंट करेगा, कैलोरीज कितनी बर्न की। एंड रनिंग का है, स्लिप का काफ़ी मिल जाते हैं। स्लिप का है, हमने कब डीप स्लिप ली, कब लाइट ली, जब हम इसे अपनी ब्रेस्ट पे पहनेंगे तब। फिलहाल ये भी बिल्कुल फेक सेंसर है, इसमें भी कुछ भी एक्यूरेट नहीं बताता है। एंड ये है इसका स्टॉप वॉच का। बाकी इसमें और भी हमें मोड्स मिल जाते हैं, Sports Modes. और ये इसका म्यूज़िक, इसमें कोई भी साउंड नहीं है। बाकी इसे हम कनेक्ट करके ये देखिए इसके साउंड है, पर ये फेक साउंड है, मतलब इसमें कोई भी स्पीकर नहीं है। कनेक्ट करके अपने मोबाइल से पॉज एंड प्ले कर सकते हैं सॉन्ग को। और इसका नोटिफिकेशन बार है, ये कॉलिंग का है, कॉल से नहीं जाती, बस ये शो के लिए है। बाकी इसमें जब कॉल आएगी तो नोटिफिकेशन आएगी बट। और ये इसका क्यूआर कोड है जिसको हम स्कैन करके इसके ऐप को इजीली डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी हम अभी करेंगे आगे। बाकी और भी देख लेते हैं हम। ये लुकिंग फॉर है, मतलब कि अगर हमारा मोबाइल नहीं मिल रहा है तो हम इससे सर्च, इससे इजीली ढूंढ सकते हैं। तो ये है, और भी काफ़ी इसमें ऐप्स हैं, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, जिसकी Notifications हमारे मोबाइल पर आ जाएगी। ये है वेदर का, जब हम इसे अपने मोबाइल से कनेक्ट करेंगे तो जो हमारे मोबाइल में वेदर होगा डायरेक्ट सारी चीज़ें इसमें कनेक्ट होकर अपने हिसाब से एडजस्ट हो जाती हैं। तो ये देखिए, ये फ़ोन बुक है, इसमें हम कॉन्टैक्ट्स वगैरह भी सेव कर सकते हैं अपने। और और भी इसमें काफ़ी ऐप्स हमें मिल जाते हैं। बाकी हमने इसमें काफ़ी ऐप्स ट्राई करें, कोई भी अच्छे से वर्क नहीं करता है। और अबाउट में जाएंगे तो आप देख सकते हैं इसका ये कुछ सीरियल नंबर वगैरह है। और सेट लैंग्वेज, इसमें हम लैंग्वेज भी चेंज कर सकते हैं, इसमें काफ़ी लैंग्वेजेस हमें मिल जाती हैं। और ये है बैक लाइट का, बाकी आप देख सकते हैं लाइट्स वगैरह इसको एडजस्ट करने के लिए। एंड ये बैक टू डायल, और इसमें हमें काफ़ी मोड्स भी मिल जाते हैं। अगर प्राइस रेंज के हिसाब से देखें तो काफ़ी अच्छी वॉच रहने वाली है। और ये है, अभी हम इसे चार्ज करके देख लेते हैं। चार्जिंग के लिए ये बस हमें ये जो पिन है इसकी, जो आप देख रहे हैं गोल्डन कलर की, इससे इसे कनेक्ट कर देना है इसके चार्जर से। ये देखिए, बाकी हम किसी भी अडेप्टर से इसे चार्ज कर सकते हैं, पावर बैंक से चार्ज कर सकते हैं, या हमारे पास लैपटॉप हो या कंप्यूटर हो, किसी से भी हम इसे चार्ज कर सकते हैं। ये देखिए, तो ये चार्ज होना स्टार्ट हो गई है और ये चार्ज हो जाती है फुल चार्ज, ये आई थिंक वन आवर और कुछ मिनट लेती है फुल चार्ज करने में, और बैकअप देती है टू से थ्री डेज़ का। तो आप देख सकते हैं ये चार्ज होना स्टार्ट हो गई है वॉच, ये देखिए तो ये चार्ज हो रही है। बाकी हम इसके ऐप को डाउनलोड करेंगे, इसका ऐप हम इससे भी स्कैन करके डाउनलोड कर सकते हैं, बाकी वॉच में भी हमें मिल जाता है इसका स्कैनर। ये देखिए, तो हम आ, किसी भी, अगर आप आईफोन यूज़र है तो आई ऐप स्टोर पर भी जाकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप का नाम है फिट प्रो, हम अभी प्ले स्टोर पर हैं फ़िलहाल, और इसका साइज़ है थर्टी टू एम बी। इसे इंस्टॉल करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल। ये देखिए इंस्टॉलिंग स्टार्ट हो गई है। तो ये अब इंस्टॉल हो चुका है हमारे मोबाइल पर। अब इसे सेट करेंगे, सेट पर क्लिक करेंगे, बाइंड डिवाइसेस पर क्लिक करेंगे और ये आ गई हमारी वॉच फिट प्रो। तो इस पर हम क्लिक करेंगे और ये देखिए टैप करेंगे तो ये देखिए Bluetooth based connection, time setting, मतलब सारी सेटिंग अपने अकॉर्डिंग ये एडजस्ट कर देगा आपकी वॉच पर। तो सारी सेटिंग्स हो चुकी हैं। बाकी वेदर अदर सारा ये बिल्कुल एक्यूरेट बताएगा जो कि मोबाइल में होगा, क्योंकि वो मोबाइल से कनेक्ट है इसीलिए। बाकी फाइंड, ये देखिए हम इसे वॉच भी ढूंढ सकते हैं और ये वाइब्रेट होना स्टार्ट हो जाएगी। बाकी हम इसी तरीके से अपना मोबाइल भी ढूंढ सकते हैं। ये इसमें एक ऐप है लुकिंग फॉर का, इस पर क्लिक करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो गाइस इस टाइप से हमारे मोबाइल पर साउंड बजना स्टार्ट हो जाएगा। बाकी हम इसे वॉच से भी स्टॉप कर सकते हैं और मोबाइल से भी। तो इससे हम स्टॉप कर देते हैं इसे। इसमें ये काफ़ी अच्छा फीचर है, अगर मोबाइल नहीं मिल रहा है तो हम इजीली इसे सर्च कर सकते हैं। बाकी अब हम इसके डायल पर जाएंगे और इसका वॉलपेपर चेंज करके दिखाएंगे। इसमें हम कोई भी वॉलपेपर लगा सकते हैं। चेंज द डायल पर क्लिक करना है, नीचे नहीं जाना है गाइस। ये देखिए, तो इसमें हम गैलरी से कोई भी फ़ोटो ले सकते हैं अपनी। फ़िलहाल हमने ये ली है, काफ़ी फेवरेट फ़ोटो है, ये देखिए मेरी। तो इसे हम क्लिक करेंगे और इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, I think one से टू मिनट का। बाकी ये ईज़िली चेंज हो जाएगा इसका वॉलपेपर। तो Watch Faces इसका चेंज करने के लिए बहुत ही सिंपल ट्रिक है। ये देखिए चेंज हो गया और अच्छे से ये सेट हो गया है। बाकी हम और भी चेंज कर सकते हैं। अब हम इसके मैसेज पुश पर जाएंगे और नोटिफिकेशन वगैरह अपने मोबाइल पर अगर हम चाहते तो इसलिए आ सकती हैं। कॉल का लगा देते हैं हम और कुछ अलाउ, हमें कुछ नोटिफिकेशंस आएंगी। और ये है व्हाट्सएप को हम अलाउ कर देते हैं, मतलब जिस जिसके हमें नोटिफिकेशन चाहिए वो। अब कॉल आएगी तो इस टाइप से आएगी, बाकी हम रिसीव नहीं कर सकते। एक हमें मतलब कि नोटिफिकेशन आ जाएगी और मैसेज आएगा व्हाट्सएप पर तो कुछ इस टाइप से आएगा, आप देख सकते हैं। बाकी हम जिस ऐप को परमिशन देंगे उस ऐप की नोटिफिकेशन हमारे मोबाइल पर आएगी और सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां से जाकर बाय कर सकते हैं। और सजेशन के लिए अगर आप पूछना चाहते हैं कि हमें बाय करना चाहिए कि नहीं, तो मैं आपको बता दूं सारी डिटेल हमने आपको आ, दे दी है कि इसमें आ, क्या चीज़ वर्क करता है क्या नहीं, और ये आप पर डिपेंड करता है कि इसे आप बाय करना चाहते हैं कि नहीं। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए।